हेलो दोस्तों, तो आज की इस 15 मिनट सीरीज में हम डिस्कस करने वाले हैं ग्रेविटेशन चैप्टर। तो बच्चों, ग्रेविटेशन चैप्टर आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत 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 इंपॉर्टेंट है और इसका क्विक रिकैप उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करते हैं बच्चों। तो ग्रेविटेशन चैप्टर में सबसे पहले आता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल लॉ, यानी ये एक ऐसा लॉ है जो यूनिवर्सली एप्लीकेबल है, यानी थ्रू आउट द यूनिवर्स आप इसको कहीं भी अप्लाई करेंगे ये सेम टाइप से एप्लीकेबल होगा। तो ये लॉ है क्या? ये लॉ है कि अगर यूनिवर्स में कहीं भी दो ऑब्जेक्ट हैं जिनका मास m1 और m2 है और उनके बीच की डिस्टेंस अगर d है, तो इन दोनों के बीच में एक फोर्स एक्ट करता है जो अट्रैक्टिव नेचर का होता है और उस फोर्स का नाम है ग्रेविटेशनल फोर्स। और वो फोर्स किसके बराबर होता है ये हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो यहां पर वो जो देखेंगे हम, तो वो फोर्स प्रोपोर्शनल होता है इनके मासेस के प्रोडक्ट के, यानी इनके मासेस को मल्टीप्लाई अगर हम कर दे तो उन मल्टीपल के बराबर होता है या उसके प्रोपोर्शनल होता है ये फोर्स, और इनके बीच जो डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है ये फोर्स। तो इसको कंबाइंडली जब हम लिखते हैं तो ये होता है force is proportional to m1 m2 upon d square. और जब यहां पर इसको प्रोपोर्शनैलिटी को हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है कैपिटल जी, इसलिए हमारा फॉर्मूला हो जाता है F बराबर capital G m1 m2 upon d square. और यहां पर जो कैपिटल जी है इसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, यानी अगेन यूनिवर्सल। यूनिवर्सल का मतलब आप सब लोग जानते हैं कि यूनिवर्सल का मतलब होता है एक ऐसा कांस्टेंट जो यूनिवर्सली कांस्टेंट है, एक ऐसी वैल्यू जो यूनिवर्सली क्या है, कांस्टेंट है, यानी कि जी की वैल्यू जो है पूरे यूनिवर्स में कांस्टेंट रहेगी, कहीं पर भी नहीं बदलेगी, जी की value throughout the universe same रहेगी। और ये वैल्यू क्या है, 6.673 into ten to the power minus eleven. इसकी जो एसआई यूनिट है दैट इज आल्सो इंपॉर्टेंट, ये ऑब्जेक्टिव में पूछी जा सकती है। क्या है, newton metre square per KG square. उसको किसने कैलकुलेट किया, हेनरी कैवेंडिश ने। अब हम आते हैं कि इस लॉ के कुछ बेसिक फीचर्स क्या-क्या है। इस लॉ के बेसिक फीचर है कि ये यूनिवर्स में किसी भी ऑब्जेक्ट पर एप्लीकेबल होता है, मासेस के प्रोडक्ट के प्रोपोर्शनल होता है और डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। और ये फोर्स जो होता है ये ऑलवेज अट्रैक्टिव नेचर का होता है, और ये जो एप्लीकेशन की लाइन होती है, इसकी लाइन ऑफ एप्लीकेशन, वो इनको इनके सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली स्ट्रेट लाइन के अलोंग होती है, और इसको हिंडर करने के लिए किसी मीडियम की आवश्यकता नहीं होती, यानी कोई भी मीडियम अगर इनके बीच में रख दिया जाए तो ऐसा नहीं कह सकते कि ग्रेविटेशनल फोर्स खत्म हो गया, कोई इसको आइसोलेट नहीं कर सकता, ये फोर्स हमेशा लगेगा। अब हम इसके लिए थोड़ी सी कैलकुलेशन कर लेते हैं। दो ऑब्जेक्ट लेते हैं, दो ट्रक लेते हैं, हंड्रेड हंड्रेड टॉन्स के ट्रक, ठीक है। और ये हंड्रेड हंड्रेड टॉन्स के ट्रक का जो यहां पर हम मास लिखेंगे केजी में तो वो आ जाएगा लगभग हमारा 1 2 3 4 5, यानी कितना हो जाएगा ये हमारा हो जाएगा 1 लाख केजी। कितना हो जाएगा ये 1 लाख केजी। तो 1 लाख केजी और डिस्टेंस इनके बीच की रखी है मैंने 1 मीटर। तो जब हम इनको यहां पर फॉर्मूले में प्लेस करेंगे तो कैपिटल जी कैपिटल जी को आप देखोगे यहां पर क्या हो जाएगा, ये ध्यान से, कैपिटल जी की वैल्यू यहां पर आपने रख दी six point six seven into ten to the power minus eleven, और उसके बाद आपने इनके मासेस को रखा एम वन जो कि ten to the power five, फिर एम टू जो कि ten to the power five, और नीचे डिस्टेंस का स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर। तो क्या आ जाएगा ये फोर्स, ये आ जाएगा F is equal to zero point six seven newton. यानी दो इतने बड़े ट्रकों के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स इतना कम आता है, इसलिए इसको बोलते हैं कि gravitational force is a weak force. अब थोड़ी और कैलकुलेशन करते हैं। इस कैलकुलेशन में हम अर्थ को ले लेते हैं और किसी एक ऑब्जेक्ट यानी किसी एक आदमी जिसका मास 50 केजी है वो ले लेते हैं। यानी यहां पर मैं बोलूंगा दो ऑब्जेक्ट है, एक का मास 50 केजी है और एक अर्थ है जिसका मास कितना है, जिसका मास आप जानते हैं six into ten to the power twenty four KG है। तो mass of the earth six into ten to the power twenty four KG, mass of the man fifty KG, और डी जो होगा वो लगभग इसकी रेडियस के बराबर होगा क्योंकि इसकी रेडियस ही होती है six point three seven into ten to the power six metre. कितनी होती है? इतनी मीटर में होती है। यहां पर इसको मीटर में हम लिख लेते हैं। ठीक है बच्चों, अब इसको अगर हम कैलकुलेट करने आते हैं तो जब इसको कैलकुलेट करेंगे, सारी वैल्यूज को प्लेस करेंगे तो F बराबर कैपिटल जी की वैल्यू, फिर M1 की वैल्यू, फिर M2 की वैल्यू और फिर डी स्क्वायर की वैल्यू। तो यहां पर जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा 490 न्यूटन। यानी कि एक 50 किलो का, एक 50 केजी मास का कोई आदमी है तो उस पर अर्थ कितने ग्रेविटेशनल फोर्स से उसको खींचती है अपनी तरफ, 490 न्यूटन, इतने फोर्स से वो अट्रैक्ट करती है। इसकी और अगर हम कैलकुलेशन करें तो अर्थ और मून के बीच में अगर कैलकुलेशन करें तो अर्थ का मास, मून का मास और उनके बीच की डिस्टेंस हमें यहां पर गिवन है। जब इसको फॉर्मूले में प्लेस करेंगे तो it will be around two into ten to the power twenty newton. मतलब ये एक लार्ज फोर्स यहां पर कैलकुलेट होकर आता है। तो ये लार्ज फोर्स कब बनता है? जब बहुत ही बड़े ऑब्जेक्ट्स हो, बहुत छोटे ऑब्जेक्ट्स के लिए ये नेग्लिजिबल टाइप होता है। तो बहुत बड़े बड़े ऑब्जेक्ट्स हो तब ये इतना लार्ज फोर्स होता है, इसलिए इसको बोलते हैं ये वीक फोर्स है। कैसा फोर्स है? वीक फोर्स। ये बहुत बड़े ऑब्जेक्ट्स में ही देखने को मिलेगा, छोटे ऑब्जेक्ट्स में ये सिग्निफिकेंट ही नहीं मिलेगा। अब हमने देखा कि यार ये तो ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया और मून जो है वो अर्थ के अराउंड चक्कर लगा रहा है, तो ये मून अर्थ की तरफ क्यों नहीं आ रहा है, इसका कोई कारण? तो बिल्कुल इसके ऊपर भी देखते हैं, क्योंकि जो भी ऑब्जेक्ट्स हैं जिनको हम ड्रॉप करते हैं तो ये अर्थ के सेंटर की तरफ आती है कोई भी ऑब्जेक्ट को, क्योंकि अर्थ इनको खींच रही है अपनी तरफ, अट्रैक्ट कर रही है एक ग्रेविटेशनल फोर्स है। तो मून को अट्रैक्ट नहीं कर रही है क्या? तो भाई वो मून को भी अट्रैक्ट कर रही है। और मून को अट्रैक्ट कैसे कर रही है? जैसे ये इसका पाथ है, तो मून की यहां पर हम देखेंगे कि इसका वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी, टेंजेंशियल। यानी इसको अगर t is equal to zero पर यहां है तो t is equal to one पर इसको कहीं यहां होना चाहिए along the direction of velocity, लेकिन यहां नहीं हो कि ये कहां है, यहां, तो यानी कि इसको सेंटर की तरफ खींच कर ला रहा है ये फोर्स।
ये इसको सेंटर की तरफ खींच के ला रहा है, और जब ये यहाँ होगा तो इसकी डायरेक्शन ये होगी, यानी यहाँ पर इसको यहाँ होना चाहिए था तो यहाँ से इसको ऐसे खींच के ला रहा है, यानी ये हर एक सेकंड में टुवर्ड्स द सेंटर ये ऑब्जेक्ट चल रहा है। It is moving towards the centre of the earth. ये मून जो है अर्थ की तरफ चल रहा है, और इसको कौन खींच रही है? Gravitational force between both of them. यानी कि जो two into ten to the power twenty newton का कैलकुलेशन हमने करा था ग्रेविटेशनल फोर्स का अर्थ और मून के बीच, यही फोर्स है जो इसको अपनी तरफ खींच रहा है बार बार, और इस खींचने की वजह से ही ये सर्कुलर पाथ में या जो भी इलिप्टिकल ऑर्बिट है इसकी, उसमें कॉन्स्टेंटली मूव कर रहा है। ठीक है, अगर ऐसा ना होता, ग्रेविटेशनल फोर्स ना होता, तो ये इस ऑर्बिट में मूव नहीं करता। अब आते हैं हम एक नेक्स्ट कंडीशन पर जिसको बोलते हैं हम फ्री फॉल। फ्री फॉल का मतलब होता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट की मोशन अगर प्योरली ग्रेविटेशनल फोर्स के अंडर हो तो हम उसको बोलते हैं फ्री फॉल। जैसे कि मून की जो मोशन है वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स की भी, अर्थ और मून के ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से, तो वो भी फ्री फॉल है। जैसे मैं इस पेन को ऊपर से ड्रॉप करूँगा तो ये किसकी वजह से है? फ्री फॉल हो रहा है, क्योंकि ये ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से नीचे जा रहा है। यानी कि यहाँ पर जो छोटे मोटे फोर्सेस लग रहे हैं, जैसे यहाँ पर एयर का ड्रैग, एयर का फ्रिक्शन, ये सारी चीजों को हम नेग्लेक्ट कर देंगे, सिर्फ और सिर्फ कंसीडर किसको करेंगे? ग्रेविटेशनल फोर्स को जो अर्थ लगा रही है किसी भी ऑब्जेक्ट पर। तो अगर ऐसा मोशन जिसमें सिर्फ ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से मोशन हो रहा हो तो उसको हम बोलेंगे फ्री फॉल। ठीक है, अब फ्री फॉल के लिए कुछ कंडीशंस हम समझते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने अर्थ का मास ले लिया और एक ऑब्जेक्ट का मास ले लिया, जैसे पहले कैलकुलेशन हमने करी थी। तो यहाँ क्या होगा, G M one M two upon D square, जिसमें स्मॉल एम है ऑब्जेक्ट का मास और कैपिटल एम है अर्थ का मास, ठीक है ना, और आर है इस अर्थ की रेडियस। तो यहाँ पर जो कैलकुलेशन करी हमने क्या आ गया, कैपिटल जी एम और small M upon R square हो गया। लेकिन अब हम इसे न्यूटन के सेकंड लॉ से इक्वेट करते हैं। हमें क्या निकालना है, क्योंकि ये मोशन हो रहा है किसकी वजह से, ये जो मोशन हो रहा है ये किसकी वजह से हो रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। तो मोशन है यानी मूवमेंट है, यानी चेंज इन वेलोसिटी है, यानी एक्सेलरेशन भी होगा। तो यहाँ पर हमने जो सेकंड फॉर्मूला निकाला था सेकंड लॉ से, वो क्या था, force is equal to mass into acceleration. तो उस मास इंटू एक्सेलरेशन को हम किससे इक्वल कर देंगे, ग्रेविटेशनल फोर्स के। जब इसके इक्वल करेंगे तो m से m कट जाएगा स्मॉल m, और g बराबर g, यहाँ पर जो एक्सेलरेशन था उसको मैंने g से डिनोट किया है, तो g बराबर क्या हो जाएगा, capital G capital M upon R square. यानी ये जो g होगा जिसको हम ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन बोल रहे हैं, ये डिपेंड ही नहीं करेगा ऑब्जेक्ट के मास पर। इसका मतलब ऑब्जेक्ट किसी भी साइज का किसी भी मास का हो, सब पर एक्सेलरेशन सेम लगेगा, क्योंकि ये प्लैनेट के मास और प्लैनेट के रेडियस पर ही डिपेंड कर रहा है। और इसकी फर्दर कैलकुलेशन करेंगे हम वैल्यूज प्लेस करके, तो it will be around 9.8 metre per second square. क्या आएगा ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और फर्दर जो भी कैलकुलेशंस होगी ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन मानकर हम इक्वेशंस ऑफ मोशन का यूज कर लेते हैं, फर्दर कैलकुलेशंस में इसका इस्तेमाल करते हैं।
ठीक है बच्चों, लेकिन एक बात और है कि ये जो होता है अर्थ हमारा, वो चपटी होती है, थोड़ी सी चपटी होती है इन द सेंस वो पोल्स पर जो होता है उसका रेडियस कम होता है और इक्वेटर पे ज्यादा होता है। तो पोल्स ये वाले और ये इक्वेटर, तो पोल्स और इक्वेटर पे आप देखोगे तो यहां पर इसको सेंटर माने अगर, तो इक्वेटर की रेडियस है आर ई और पोल्स की रेडियस है आर पी, और इन दोनों के बीच में जो रिलेशन है, अच्छा इन, इन बिटवीन द पोल्स और इक्वेटर हम क्या लेंगे, सरफेस लेते हैं, ठीक है, तो उसको बोलेंगे अपन आर एस। तो यहां पर हम देखें तो आर पी जो है वो सबसे छोटा होगा, ठीक है, उससे बीच में होगा इंटरमीडिएट में आर एस, और सबसे ज्यादा रेडियस होगी कहां पर, इक्वेटर पर। और हमने देखा था स्मॉल जी का formula capital G M upon R square, यानी कि रेडियस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल था, यानी रेडियस जहां पर बढ़ेगी वहां पर जी जो होगा ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन वो घटेगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो इसी अकॉर्डिंगली क्या होगा, जहां पर रेडियस ज्यादा वहां पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कम, और जहां पर ग्रेविटेशनल जहां पर रेडियस कम वहां पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन ज्यादा। तो मैक्सिमम कहां होगा, पोल्स पे, इंटरमीडिएट यानी कि सरफेस पे इंटरमीडिएट होगा, और इक्वेटर पे सबसे कम होगा ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। ठीक है, बात क्लियर हुई। अब मास और वेट को समझते हैं। मास क्या है? मास किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर जितना कंटेंट मटेरियल है वो मास है, यानी मेरे अंदर जितना मटेरियल है वो मास है, और मेरे अंदर का जो मटेरियल है अगर वो टाइम के हिसाब से चेंज नहीं हो रहा है, इसका मतलब मास चेंज नहीं हो रहा है। मास चेंज नहीं होता, जितना मटेरियल मेरा यहां है इसी मटेरियल के साथ अगर मुझे कहीं और जगह पर दूसरे जगह पर भेज दिया जाए तो वहां पर भी मेरा मास यही रहेगा, यानी मास चेंज नहीं होता। लेकिन हम अगर वेट की बात करें तो वेट का मतलब होता है मास इंटू ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, यानी कि फोर्स जो अर्थ आपको लगा खींच रही है जिस फोर्स से नीचे, वो हो जाएगा आपका वेट, यानी वेट इज अ फोर्स। तो मास को हम केजी में आंसर करते हैं और वेट को न्यूटन में, ध्यान रखना। तो यहां पर मास जी से मल्टीप्लाई होगा, तो यहां पर हम देखेंगे कि वेट जो है वो किस पर डिपेंड कर रहा है, मास के साथ साथ जी पर, और मास तो कांस्टेंट रहेगा क्योंकि मटेरियल जितना मेरे अंदर है उतना ही दूसरी जगह भी है, हर जगह मेरा मटेरियल वही है। तो जी जो है हर जगह पर अलग अलग है, जैसे पोल्स पर ज्यादा होगा तो इक्वेटर पर कम होगा, सरफेस पर इंटरमीडिएट होगा। तो जैसे जैसे जी की वैल्यू चेंज होगी क्या वेट भी चेंज होगा, यानी वेट जो है वो क्या है, वेरिएबल है, मास जो है वो कांस्टेंट है। वेट डिपेंड करता है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन पे। अब जैसे प्लेनेट पर चेंज कर ली हम, जैसे मैं अर्थ की बात करूं और जैसे मैं मून की बात करूं, तो अगर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो होता है वो अर्थ पर जितना होता है ना, मून पर उसका वन बाई सिक्स होता है। यानी जब एक्सेलरेशन अर्थ के एक्सेलरेशन से वन बाई सिक्स होगा तो क्या वेट भी, क्योंकि वेट डिपेंड कर रहा है जी पर, तो वेट भी वन बाई सिक्स हो जाएगा मून पर। इसका मतलब अगर अर्थ पर किसी ऑब्जेक्ट का वेट सिक्स न्यूटन है तो मून पर उसी ऑब्जेक्ट का, सेम मास के ऑब्जेक्ट का वेट कितना होगा, वन न्यूटन, वन बाई सिक्स। समझ में आई? ये डिफरेंस होता है मून पर और अर्थ पर। वेट में चेंज लेकिन मास में कोई चेंज नहीं होगा। ठीक है, अब हम बायंसी का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। बायंसी क्या है? बायंसी है कि वाटर के मॉलिक्यूल या किसी भी लिक्विड के मॉलिक्यूल किसी ऑब्जेक्ट के ऑब्जेक्ट पर एक अपवर्ड डायरेक्शन में या उसकी मोशन के अगेंस्ट डायरेक्शन में क्या लगाते हैं, फोर्स लगाते हैं, तो उसको बोलते हैं हम बायोन्सी। जैसे यहां पर हम कर, यहां पर देखेंगे आर्किमिडीज प्रिंसिपल से इस बायोन्सी को समझेंगे। जैसे एक ऑब्जेक्ट है, ये ब्लॉक है, इस ब्लॉक को मैंने पानी से भरे कंटेनर में डाला तो ये ब्लॉक तैर रहा है और इस ब्लॉक का इतना हिस्सा जो है पानी में डूब गया है, यानी इतने हिस्से में जो पानी था उस पानी की जगह किसने ले ली, इस ब्लॉक ने ले ली। यानी इतना वॉल्यूम पानी का इसने क्या कर दिया, डिस्प्लेस कर दिया। तो जितना वॉल्यूम पानी का इसने डिस्प्लेस किया है उस वॉल्यूम का मास निकालेंगे। भाई पानी की डेंसिटी हमें पता है, तो डेंसिटी बराबर क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, और वॉल्यूम हमें पता है, तो मास कैसे निकलेगा, मास निकलेगा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। तो डेंसिटी इंटू वॉल्यूम करते ही मास निकल जाएगा, और उस मास से फिर हम उसका वेट निकालेंगे, मास इंटू ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। तो जितना उसका वेट होगा वो वेट किसके बराबर होगा, बायंट फोर्स के बराबर होगा। यानी weight of that displaced water क्या कहलाएगा, बायंट फोर्स कहलाएगा। ठीक है ना। अब हम डेंसिटी पर बात करते हैं, फिर रिलेटिव डेंसिटी। तो डेंसिटी आप लोग जानते हैं, डेंसिटी का मतलब क्या होता है, डेंसिटी बोले तो मास अपॉन वॉल्यूम। तो मास अपॉन वॉल्यूम बोले तो केजी पर मीटर क्यूब, वॉल्यूम को मीटर क्यूब में मापते हैं, ये इसकी एसआई यूनिट है। लेकिन मुझे अगर रिलेटिव डेंसिटी निकालनी है, रिलेटिव डेंसिटी मतलब किसी के रिस्पेक्ट में, तो वो रिस्पेक्ट क्या चूज कर लिया मैंने, वाटर। तो मैं किसी भी ऑब्जेक्ट की या किसी भी लिक्विड की किसी भी चीज की अगर डेंसिटी में निकालूं वाटर के रिस्पेक्ट में, तो that density is known as relative density. ठीक है, अब आप जानते हो जैसे यहां पर किसी सब्सटेंस की डेंसिटी है, उसकी यूनिट क्या होगी, केजी पर मीटर क्यूब। ठीक है, नीचे वाटर की डेंसिटी, उसकी भी यूनिट क्या होगी, केजी पर मीटर क्यूब। क्या इन दोनों की यूनिट्स आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगी? बिल्कुल। यानी रिलेटिव डेंसिटी क्या यूनिटलेस क्वांटिटी होगी? हाँ। तो रिलेटिव डेंसिटी क्या होगी, यूनिटलेस क्वांटिटी होगी, यानी इसकी कोई यूनिट नहीं होगी। ठीक है बच्चों, तो यहां पर रिलेटिव डेंसिटी कैसे निकालोगे, सब्सटेंस की डेंसिटी अपॉन वाटर की डेंसिटी, जो हो जाएगी आपकी रिलेटिव डेंसिटी। तो this is all about the chapter, this is the quick recap in 15 minute. और आई थिंक आप बच्चों को सारे कॉन्सेप्ट इसमें कवर हो चुके हैं। आप इसको अच्छे से रिवाइज करें, प्रैक्टिस करें और एग्जाम में धूम मचाते हैं। तो मिलते हैं बच्चों अगले वीडियो में।